नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, बिल्कुल शुरुआत से अंग्रेजी पढ़ना, लिखना और बोलना कैसे सीखें, इसके लिए आज के इस class में मैं आपको एक बहुत ही मज़ेदार english का स्टोरी पढ़ाने वाला हूं, जिसका नाम है 100 Percent Love। हाँ दोस्तों, यह एक लव स्टोरी है, बहुत मज़ेदार स्टोरी है। इसको यदि आप शुरू से लास्ट तक पढ़ते हैं तो आपको बहुत अच्छे से एक एक वर्ड को प्रोनाउंस करने आ जाएगा। और साथ में दोस्तों, इस class में मैं एक एक वर्ड का वर्ड मीनिंग बता बता कर पूरे सेंटेंस को हिंदी में, इंग्लिश टू हिंदी में translate कर कर के आपको मैं पढ़ना और लिखना सिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा, ताकि जब भी मेरा वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो आइए दोस्तों, बिना देरी किए हुए इस class को हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, लिखा है hundred P E R C E N T percent. इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, मैं एक एक वर्ड को दोस्तों आपको लिख कर भी बताऊंगा। इसको हम लोग पढ़ेंगे percent L O V E love. क्या पढ़ेंगे? लव, ठीक ना, 100% Love यानी शत प्रतिशत प्यार। इसको क्या बोल सकते हैं आप? शत प्रतिशत यानी सौ प्रतिशत प्यार बोल सकते हैं। कैसे? सौ परसेंट मीन्स होता है दोस्तों प्रतिशत, प्रतिशत। लव मीन्स होता है प्यार। क्या होता है? प्यार। तो आप भी किसी ना किसी से प्यार किए होंगे या करते होंगे, तो आखिर 100% Love क्या होता है इस कहानी से आपको मिलेगा। बहुत अच्छे तरीके से मैं इसको आपको समझाने वाला हूँ। ज़्यादा फोकस करना है दोस्तों शब्दों के प्रोनाउंसिएशन पे कि कौन से शब्द को किस तरीके से प्रोनाउंस करना है और उसका वर्ड मीनिंग क्या होगा, ठीक है। यह एक लड़का और लड़की की कहानी है। चलिए यहाँ से हम लोग पढ़कर देखते हैं। A B O Y boy and a girl W E R E were P L A Y I N G playing. क्या पढ़ेंगे इसको हम लोग? प्लेइंग। जो जो कठिन कठिन शब्द है दोस्तों मैं उसको यहाँ पे लिखूंगा ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं हो, नहीं तो एक एक वर्ड पूरा लिखेंगे तो फिर समझा नहीं पाएंगे, इसलिए थोड़ी सी आप जो कठिन शब्द है उसको मैं लिख देता हूँ। तो इसको हम लोग पढ़ेंगे playing, T O G E T H E R. इसको हम लोग पढ़ेंगे टुगेदर। क्या पढ़ेंगे? टुगेदर। दोस्तों पेन का कलर अलग ले लेते हैं यहाँ से, ठीक है, टुगेदर। तो चलिए यहाँ फुल स्टॉप है, यहाँ तक हम लोग वर्ड मीनिंग पहले जानते हैं। टुगेदर मीन्स होता है एक साथ। क्या होता है? एक साथ। टुगेदर मीन्स होगा एक साथ।
प्लेइंग मीन्स होता है खेल रहा या खेल रही या खेल रहे, ठीक ना, खेल रहा या रही फोर्थ फॉर्म में है, ठीक है। गर्ल मीन्स होता है लड़की, गर्ल मीन्स क्या होता है, लड़की होता है। बॉय मीन्स होता है लड़का। एक एक वर्ड का वर्ड मीनिंग जब आप समझ जाएंगे ना तो खुद से आप translate करने लगेंगे, ठीक है। तो कह रहा है कि a boy and a girl, एक लड़का, बॉय मीन्स क्या हो जाएगा, लड़का, अ बॉय मीन्स एक लड़का, एंड मतलब और, अ गर्ल एक लड़की, एक लड़का और एक लड़की, वर प्लेइंग, प्ले मीन्स होता है खेलना और प्लेइंग मीन्स खेल रहे थे, खेल रहे थे टुगेदर एक साथ, यानी एक लड़का और एक लड़की एक साथ खेल रहे थे, इसका ट्रांसलेशन होगा, ठीक है। इतना का क्या होगा, एक लड़का और एक लड़की एक साथ खेल रहे थे, ठीक है। उसके बाद देखिए the boy and a collection, क्या पढ़ेंगे इसको हम लोग, कलेक्शन ऑफ मार्बल्स, क्या पढ़ेंगे इसको, मार्बल्स। देखिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मार्बल्स, ठीक है, मार्बल्स। मार्बल मीन्स होता है कंचा, कंचा आप शायद बचपन में खेले होंगे, कंचा होता है। मार्बल मीन्स क्या होगा, कंचा, तो मार्बल से तो कंचे हो जाएगा, ठीक है। कलेक्शन, देखिए कलेक्शन मीन्स होता है संग्रह, कलेक्शन इसको हम लोग पढ़ते हैं कलेक्शन, कलेक्शन मीन्स क्या हो जाएगा, संग्रह, कलेक्शन मीन्स हो जाएगा संग्रह, ठीक है। तो कह रहे हैं कि the boy had, had means होता है पास, ठीक है ना, यहाँ पे पास्ट फॉर्म में यूज किया हैड मीन्स पास। लड़के के पास कलेक्शन ऑफ मार्बल, यानी क्या था लड़के के पास, कंचों का संग्रह था। क्या चीज का संग्रह था, कंचों का संग्रह था। किसके पास, लड़के के पास, ठीक है। मैंने लड़के के पास बहुत सारे कंचे थे। चलिए इसके बाद यहाँ से हम लोग पढ़ते हैं, खूब ध्यान से दोस्तों, एक एक वर्ड को आप देखेंगे, ठीक ना। The girl has some sweets with her, देखिए the girl has some, some means होता है कुछ, सम मीन्स क्या हो जाएगा, कुछ, स्वीट मीन्स हो जाएगा मिठाइयाँ, क्या हो जाएगा, मिठाइयाँ, स्वीट मीन्स हो जाएगा मिठाइयाँ, ठीक है। विद, विद मीन्स हो जाएगा के पास या के साथ, ऐसे बोल सकते हैं। पूरे सेंटेंस का हिंदी देखिए क्या हो जाएगा। यहाँ पे कह रहा है कि the girl has, यानी लड़की के पास, लड़के के पास तो बहुत सारे कंचे थे, लड़की के पास क्या था, लड़की के पास कुछ मिठाइयाँ हैं। The girl has some sweet with her, लड़की के पास कुछ, लड़की के पास क्या था, कुछ मिठाइयाँ, स्वीट्स मीन्स क्या हो जाएगा, मिठाइयाँ हो जाएगा, कुछ मिठाइयाँ है या मिठाइयाँ था, मिठाइयाँ मिठाइयाँ था, ठीक है। इस तरीका से इसका ट्रांसलेशन होगा। चलिए आगे देखते हैं यहाँ से। The boy told the girl that he would give her all his marbles, M A R B L E S, marbles, in E X C H A N G E, exchange. क्या पढ़ेंगे दोस्तों? देखिए कठिन शब्द है, इसको मैं लिख देता हूँ, देख सकते हैं एक्सचेंज से, एक्सचेंज, ठीक है, एक्सचेंज, एक्सचेंज ऐसे, ठीक है, for the sweets with her. अब इसका वर्ड मीनिंग हम लोग जानते हैं। एक्सचेंज मीन्स होता है बदलना। क्या होता है? बदलना या बदले में बोल सकते हैं, ठीक ना, बदले में, बदले में या बदलना। यहाँ पे सेंटेंस में देखिए क्या यूज होगा। मार्बल मीन्स आपको मैं ऊपर ही बताया हूँ, कंचा। मार्बल मीन्स क्या बताया हूँ? कंचा। टोल्ड, टोल्ड मीन्स होता है कहना, टोल्ड यानी कहा या कही, ठीक ना, या कहा या कही हो सकता है, ठीक है। चलिए कह रहे कि द बॉय टोल्ड, लड़के ने कहा, किससे कहा? द गर्ल, लड़की से, यानी लड़के ने लड़की से कहा, दैट की he would give her all his marbles, लड़के ने लड़की से कहा कि वह अपना सभी कंचे उसे दे दे, in exchange for the sweets with her, यानी लड़के ने लड़की से कहा कि वह उसके पास मौजूद मिठाइयों के बदले में उसे अपने सारे कंचे दे देगा। लड़के ने क्या कहा कि जितने भी, अ, तुम्हारे पास क्या है मिठाइयाँ हैं वो मुझे दे दो और मैं तुम्हें, तुम्हें सभी कंचे दे दूंगा। क्योंकि किसके पास कंचा था? लड़के के पास कंचा था। तो लड़के ने कहा लड़की से कि तुम मुझे सारी मिठाइयाँ दे दो, उसके बदले एक्सचेंज यानी के बदले, यहाँ पे एक्सचेंज मीन्स क्या हुआ? के बदले मैं तुम्हें क्या दे दूंगा? मिठाइयाँ दे दूंगा, स्वीट्स विद हर, ठीक है। चलिए आगे देखिए यहाँ से दोस्तों, the girl agreed, agree means होता है सहमत या मानना, ठीक है, एग्रीड मीन्स सहमत या मानना। तो द गर्ल एग्रीड, लड़की मान गई, इसका ट्रांसलेशन क्या होगा? लड़की मान गई, इस तरीके से लड़की क्या हुई? मान गई इस बात को लेकर कि ठीक है, अ, मैं तुम्हें मिठाइयाँ दे दूंगा, तुम मुझे कंचे दे दो, ठीक है। The boy kept the most beautiful and the biggest marbles with him and gave her the remaining, क्या पढ़ेंगे इसको हम लोग, रिमेनिंग मार्बल्स। देखिए रिमेनिंग मीन्स होता है बचा हुआ या बचे हुए, रिमेनिंग मीन्स क्या होगा, बचे हुए, ठीक है। और मार्बल आप जानबे करते हैं। अब ब्यूटीफुल मीन्स हो जाएगा सुंदर, ब्यूटीफुल मीन्स क्या हो जाएगा, सुंदर, ठीक है, सुंदर। बिगेस्ट मीन्स होता है सबसे बड़ा, बिग मीन्स बड़ा होता है, बिगेस्ट मीन्स सबसे बड़ा, ठीक है। केप्ट, केप्ट मीन्स होता है रखा, द बॉय केप्ट यानी लड़के ने रखा। मोस्ट ब्यूटीफुल यानी सबसे सुंदर, मोस्ट ब्यूटीफुल मीन्स क्या हो जाएगा, सबसे सुंदर। एंड द बिगेस्ट मार्बल और बड़े कंचे, समझ रहे हैं ना, बिगेस्ट मार्बल और बड़े कंचे, ठीक है। चलिए यहाँ से अब हम लोग इसको translate करते हैं। The boy kept the most beautiful and the biggest marbles with him and gave her the remaining marbles. देखिए the boy, the boy kept, लड़के ने क्या रखा, the most beautiful and the biggest marble, सबसे सुंदर और सबसे बड़े कंचे अपने पास रख लिए। द बॉय केप्ट, लड़के ने रख लिया, क्या रख लिया, द मोस्ट ब्यूटीफुल यानी सबसे सुंदर, एंड द बिगेस्ट मार्बल और सबसे बड़े कंचे अपने पास रख लिया, ठीक है ना, विद हिम यानी अपने पास रख लिया। एंड और गिव, सॉरी गेव दिया, गिव का ही पास्ट फॉर्म है दोस्तों गेव, और दिया, क्या दिया, गेव हर यानी उसको दिया, किसको, लड़की को दिया, द रिमेनिंग मार्बल बचे हुए मार्बल, यानी उस लड़के के पास जितने भी मार्बल था उसमें से सबसे बड़ा और सबसे सुंदर जो मार्बल था ना, कंचा था, वो अपने पास उस कंचे को रख लिया और जो बच गया वही लड़की को दे दिया। देखिए क्या होता है इसके बाद, लेकिन बात क्या किया था कि तुम मिठाइयाँ दे दो मुझे, मैं तुम्हें सभी मार्बल दे दूंगा। अब देखिए यहाँ से the girl gave him all her sweets as she promised. Promise means होता है वादा करना, प्रोमिस मीन्स क्या होता है, वादा। तो प्रोमिस्ड है यानी वादा किया या वादा किए थे या वादा किए, ठीक है। द गर्ल गेव, लड़की ने दे दिया, क्या दे दिया, लड़की ने दे दिया, हिम माने उसे, ऑल हर स्वीट्स अपनी सभी मिठाई, लड़की के पास जितने भी मिठाइयाँ थी वह सब उसे दे दी।
एज शी प्रोमिस, जैसा कि वो वादा की थी। इन दोनों में वादा क्या हुआ था, लड़के ने बोला था कि मेरे पास जितने कंचे हैं मैं तुमको दे दूंगा और तुम्हारे पास जो भी मिठाइयाँ हैं वो मुझे दे देना। लेकिन लड़के ने क्या किया कि उसमें से सबसे सुंदर और सबसे बड़े जो कंचे थे वो अपने पास रख लेता है और उस लड़की को जो बचे हुए कंचे थे वहीं देता है। ठीक है दोस्तों, बहुत सारे ऐसे चीज़ हैं कि कहानी के माध्यम से समझ में आ जाता है, उसका ट्रांसलेशन हो जाता है। ऐसे अकेले सेंटेंस, अ, जल्दी नहीं निकल पाता है, कहानी के माध्यम से अच्छे से समझ में आ जाता है। यहाँ पर आपको भी बहुत सारे ऐसे वर्ड हैं जो, अ, पूरे सेंटेंस को translate करने के बाद समझ में आता होगा, शुरुआत में लगता होगा कि थोड़ी सी हार्ड है। तो खूब ध्यान से दोस्तों इस class को देखना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लेना है दोस्तों, ताकि जितने भी मेरा वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा और आप बिल्कुल फ्री में उसका फ़ायदा उठा पाएंगे। तो आइए आगे हम लोग पढ़कर देखते हैं और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर भी करना है। ठीक है, चलिए यहाँ से पढ़ते हैं दोस्तों। That night the girl slept peacefully. देखिए P E A C E, peace, F U double L Y. दोस्तों मैं बताया था कि जो ज़्यादा बड़ा वर्ड है यदि पढ़ने में आपको दिक्कत हो रहा है ना तो उसको तोड़ लीजिए। क्या कीजिए, तोड़ कर पढ़िएगा तो आसानी से आप पढ़ पाइएगा। जैसे पीसफुली, ठीक है, but the boy could not sleep as he kept wondering if the girl has hidden some sweets from him the way he had hidden the best marbles from her. देखिए इतना बड़ा सेंटेंस है, इसको हम लोग कैसे translate कर पाएंगे दोस्तों, बहुत बड़ी सेंटेंस है। चलिए यहाँ से हम लोग इसको translate करते हैं, पहले word meaning कुछ जान जाते हैं। ठीक है, पीसफुली मीन्स होता है शांतिपूर्वक। क्या होता है, शांतिपूर्ण, शांतिपूर्ण। पीसफुली मीन्स क्या हो जाएगा, शांतिपूर्ण। That night यानी उस रात, that night means क्या हो जाएगा, उस रात। ठीक है, अच्छा उसके बाद यहाँ पे स्लीप मीन्स होता है सोना, आपको पता है, सो जाना, सोना। वांडरिंग, देखिए वांडरिंग मीन्स क्या होता है, वांडर, देखिए वांडर से ही वांडरिंग बना है। ठीक है, तो यहाँ पे होता है मतलब कि भटकना, वांडर मीन्स क्या होता है, भटकना। और यहाँ पे देखिए हिडन, हिडन मीन्स होता है छुपा हुआ, चुराना या छिपाना, ऐसे करते छुपा हुआ हो जाएगा, छुपा ना, छुपाना, हिडन या छुपा हुआ। चलिए अब दोस्तों हम लोग पूरे सेंटेंस को अब यहाँ पे बारी-बारी से translate करेंगे ताकि अच्छे से समझ में आए। चलिए that night यानी उस रात, that night means क्या हो जाएगा, उस रात।
द गर्ल, लड़की ने, उस रात लड़की ने, the girl slept peacefully, slept peacefully, उस रात लड़की ने नींद से सोई, चैन की नींद सोई। देखिए पीसफुली यानी शांतिपूर्वक या चैन, ठीक है, चैन बोलिए शांति बोलिए। तो दैट नाइट, उस रात, द गर्ल स्लेप्ट पीसफुली, उस रात लड़की शांति से सोई, चैन की नींद सोई, ठीक ना। नहीं बोला था कोई कि चैन की नींद सोना, तो चैन की नींद सोई। लेकिन उसके बाद देखिए बट, लेकिन the boy could not sleep, लेकिन लड़का नहीं सो पाया, लेकिन लड़का नहीं सो पाया। क्यों नहीं सो पाया? As he kept wondering if the girl has hidden some sweets. लड़के क्यों नहीं सो पाया? क्योंकि वो सोचता रहा, वो रात भर दिमाग लगाता रहा, वंडरिंग मन भटकना सोचना, ठीक ना। वो सोचता रहा, क्या सोचता रहा कि शायद लड़की ने मिठाई रख लिया हो, पूरे मिठाई नहीं दिए हो, उसने रख लिया हो। कह रहा ना, if the girl has hidden some sweets from him, शायद वो लड़की जो है उससे कुछ मिठाई छुपा कर रख ली हो। The way he had hidden the best marbles from her, जिस प्रकार वह सुंदर जो कंचे था, सबसे बड़े कंचे था, चुरा कर रखा। देखिए क्लियर समझिए यहाँ पे दोस्तों, उस रात लड़की चैन की नींद सोई, लेकिन लड़का जो था वह रात भर सोचता रहा। क्या सोचता रहा कि शायद लड़की ने उसे पूरे मिठाई नहीं दी हो, शायद लड़की ने मिठाइयाँ छुपा कर रखे हो, कुछ मिठाइयाँ छुपा कर रखे हो। जिस प्रकार वह सुंदर और बड़े मार्बल्स कंचे चुरा कर रखे थे, छुपा कर रखे थे। दोस्तों ऐसा होता है हम लोग के भी जीवन में, जो गलती करने वाले होते हैं ना, जो गलतियां करते हैं, जो चोरियां करते हैं, उनके नज़र में सामने वाला भी चोर ही दिखता है, क्योंकि, क्योंकि उन्हें लगता है कि जिस प्रकार मैं करता हूं शायद वो भी वैसे ही करता होगा। भले ही अ-, अगला जो है उनके सामने वाला जो है सही हो, लेकिन ऐसे शायद आपके लाइफ में हुआ है कि नहीं। अगर हुआ है दोस्तों तो कमेंट में बताना है कि ऐसा होता है कि नहीं। ऐसा होता है दोस्तों, 100% होता है, मेरे साथ भी हुआ है। क्योंकि देखिए होता क्या है कि सामने वाला यदि चोर है, गलत है, तो वो आपको भी वैसे ही नज़र से देखेगा, उसको भी लगेगा कि ये जरूर करता होगा, क्योंकि मैं भी करता हूँ, तो हो सकता है कि ये भी लालच में करता होगा, ठीक है। तो वही बात है, लड़के को रात भर नींद नहीं आई, लेकिन लड़की ने चैन से सोई क्योंकि वो गलत नहीं की थी। तो दोस्तों आप भी किसी के साथ यदि गलत नहीं करते हो ना तो आपको सुकून मिलेगी, आपको चैन मिलेगी। लेकिन जो गलत करता है ना वो दिन रात इसी चक्कर में रहता है कि शायद मेरे साथ भी कोई गलत तो नहीं कर रहा है। ये होता ही है दोस्तों, और गलत होना ही है, नहीं होने का सवाल ही नहीं है, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए मोरल ऑफ द स्टोरी, यानी कहानी की जो मतलब सीख है वो क्या है। मोरल मीन्स होता है नैतिक, इस कहानी से क्या सीख मिलती है।
देखिए यहाँ पे if you do not give 100% in a relationship, correct if माने यदि, you do not give 100% in a relationship, relationship में क्या होता है, रिलेशनशिप मीन्स होता है रिश्ते। क्या होगा दोस्तों, रिश्ते, ठीक है। यदि आप किसी रिश्ते में अपना 100% नहीं देते हैं, यू डू नॉट गिव, नहीं देते हैं आप 100% इन अ रिलेशनशिप, किसी रिश्ते में, यदि आप किसी रिश्ते में 100% नहीं देते हैं तो देखिए you will always kept doubting. देखिए डाउट मीन्स होता है शक, संदेह, डाउट मीन्स शक या संदेह बोल सकते हैं, संदेह, ठीक है, डाउट शक या संदेह। You will always kept doubting if the other person has given her या हिज 100%। यदि आप अपना किसी रिश्ते में 100% नहीं देते हैं, 100% नहीं देते हैं, तो आपको हमेशा संदेह रहेगा कि सामने वाले ने अपना 100% दिया है या नहीं दिया है। सही बात है दोस्तों, अगर आ, आपके रिलेशन का ही बात कर रहे हैं, परिवार का ही बात कर रहे हैं, या जो आपकी, आ, जो भी हो, ठीक है ना, यदि आप उसके साथ 100% नहीं देते हैं तो आपको भी हमेशा संदेह रहता है कि शायद वो भी गलतियां करते होंगे, वो भी आपके साथ 100% नहीं देते हो। इसलिए दोस्तों किसी से लगाव रखो, रिश्ते रखो तो 100% रखो, ठीक है ना, ताकि आपका जीवन जो है शांतिमय चैन पूर्वक बीते। नहीं तो डाउट में दोस्तों कभी भी आप चैन का, सुकून का नींद नहीं ले सकते हैं और कभी भी आप शांतिपूर्वक नहीं रख सक-, नहीं रह सकते हैं। हमेशा आप शक करेंगे, बातें बिगड़ेंगी और कभी भी आप सुख चैन से नहीं रह सकते हैं। This is applicable for any relationship like love, employ, employer, friendship, family, countries etc. खूब ध्यान से देखिए दोस्तों, इसमें बहुत सारा वर्ड यूज किया है, मैं इसको आपको अच्छे से प्रोनाउंस करके बताता हूँ। देखिए relationship, R E L A T I O N, relation, S H I P ship, relationship, ठीक है। एप्लीकेबल, देखिए A double P L I C A B L E, क्या पढ़ेंगे इसको, एप्लीकेबल। उसके बाद देखिए E M P L O Y double E, employee, क्या पढ़ेंगे इसको हम लोग, एम्प्लॉय, ठीक है। और employer, employee, employer, friendship, family, countries, ETC, यानी एटसेट्रा। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग एक एक वर्ड का वर्ड मीनिंग जानते हैं कि किसका वर्ड मीनिंग क्या होगा। देखिए एप्लीकेबल, एप्लीकेबल मीन्स होता है लागू होना, लागू, लागू होना।
ठीक है। रिलेशनशिप मीन्स होता है रिश्ता, रिलेशनशिप मीन्स क्या हो जाएगा? रिश्ता, ठीक है। उसके बाद देखिए एम्प्लॉय, एम्प्लॉय मीन्स होता है कर्मचारी, यानी जो कहीं भी काम करने वाला होता है उसको हम लोग कर्मचारी बोलते हैं, एम्प्लॉय। और एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर मीन्स होता है नियुक्ता, जो कहीं पे किसी को नियुक्त करते हैं, नियुक्ता बोल सकते हैं, ठीक है ना, नियुक्ता। फ्रेंडशिप मीन्स आपको पता है दोस्ती, फ्रेंडशिप मीन्स क्या हो जाएगा? दोस्ती। फैमिली मीन्स परिवार, आपको भी पता है दोस्तों। और कंट्रीज मीन्स होता है देश, ठीक है। लव मीन्स प्यार, लाइक मीन्स के जैसा, ठीक है। अब चलिए पूरे सेंटेंस को हम लोग translate करते हैं। This is applicable, यह लागू होता है, कहाँ पे लागू होता है? फॉर एनी रिलेशनशिप, किसी भी रिश्ते में, यह किसी भी रिश्ते में लागू होता है। लाइक जैसे लव प्यार हो, एम्प्लॉय कोई नियुक्त कर्मचारी हो, एम्प्लॉयर कोई नियुक्ता हो, माने किसी को रखा हो, काम करा रहा हो। जैसे मान लीजिए कि कहीं पे कोई काम करता है तो उसका जो मालिक होता है, एम्प्लॉयर होता है, और आप काम करने वाले हैं तो आप एम्प्लॉय हैं। किसी भी जगह पे, किसी भी देश के किसी भी कोना में कहीं पर काम करते हैं तो एक एम्प्लॉयर होता है जो काम कराता है और एक करने वाला होता है, ठीक है। तो एम्प्लॉय हो जाता है जो काम करने वाला है और एम्प्लॉयर होता है जो काम कराता है, जिसको हम लोग नियुक्ता बोलते हैं। फ्रेंडशिप या दोस्ती हो, हर किसी का कोई ना कोई दोस्त होता है, दोस्ती हो। फैमिली या परिवार हो, कंट्रीज देश हो, ठीक है। तो चलिए कह रहे कि this is applicable for any relationship like love, employ, employer, friendship, family, countries, etc etcetera. यानी यह प्यार, कर्मचारी, नियोक्ता, दोस्ती, परिवार, देश आदि जैसे किसी भी रिश्ते पर लागू होता है। सही बात है दोस्तों, यह लव जो है किसी भी रिश्ते पर लागू, लागू होता है। तो आप सामने वाले पे 100% दिए दीजिए, आपको कभी भी संदेह नहीं रहेगा और वो भी आपको 100% जरूर देंगे। यदि आप गलत करेंगे और आप आशा रखेंगे कि अगला आपके साथ गलत नहीं करे, सही करे, तो ये संभव नहीं है दोस्तों, ऐसा नहीं होता है। तो दोस्तों आज का कहानी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग स्टोरी के माध्यम से मैं आपको इंग्लिश पढ़ना, लिखना और बोलना सिखा दूं जल्दी से जल्दी। तो चलिए दोस्तों आज क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।